कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा ने आज एक बड़े मीडिया चैनल में चलाई गई कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के खिलाफ गलत खबर और उसके बाद के होने वाले प्रकरण के संदर्भ में एक प्रेस वार्ता को संबोधित किया। इस अवसर पर उन्होंने विपक्षी पार्टियों को चेतावनी देते हुए किसी भी तथ्य को तोड़ मरोड़ कर पेश करने से परहेज करने को कहा। क्या रहा कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा का इस संदर्भ में पूरा वक्तव्य, आप खुद सुने।
एक जुलाई को रात नौ बजे के एक कार्यक्रम में एक चैनल ने हमारे नेता श्री राहुल गांधी से संबंधित एक वीडियो प्रसारित किया था और फिर उस वीडियो को भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं ने भी साझा किया। वास्तविक वीडियो में श्री राहुल गांधी अपने वायनाड कार्यक्रम में एसएफआई द्वारा की गई हिंसा का जिक्र कर रहे थे, लेकिन उनके बयान को इस चैनल ने बड़े शातिराना ढंग से काट छाट कर उदयपुर में हुई कन्हैयालाल की नृशंस हत्या से जोड़कर दिखाया। जब यह वीडियो प्रसारित हुआ तो हमारे कुछ साथियों ने, मैंने खुद ने, हम सब ने सोशल मीडिया पर अपनी आपत्ति दर्ज कराई, रात ही को करवाई। हमने यह बताया कि वीडियो भ्रामक है और इसे गलत संदर्भ में प्रस्तुत किया जा रहा है। आपत्ति दर्ज कराने के बाद भी उस चैनल ने माफी तो मांग ली, लेकिन भाजपा के नेता अभी भी राहुल जी की छवि खराब करने के लिए उस वीडियो को सर्कुलेट कर रहे हैं। आप उनके सोशल मीडिया हैंडल्स पे जाइए, अभी भी वो वीडियो मौजूद है। सर्कुलेट करने वालों में प्रमुख हैं, विडंबना की बात है, सूचना एवं प्रसारण मंत्री रहे हुए हैं राज्यवर्धन राठौड़ जी, और अन्य नेता भी हैं। यह स्पष्ट होने के बाद भी कि यह वीडियो भ्रामक है, भाजपा के सांसद, पूर्व सूचना एवं प्रसारण मंत्री, मैं दोहराऊंगा उनका यह पद भले पूर्व है, बड़े अभूतपूर्व व्यक्ति हैं, भूतपूर्व सूचना एवं प्रसारण मंत्री होने के बावजूद, यह जानकारी होने के बावजूद कि यह भ्रामक वीडियो है, डॉक्टर्ड है, गलत है, उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पे उसको बड़ी बेशर्मी से अपलोड किया। और यह पहला मौका नहीं है साथियों कि राहुल गांधी जी की छवि खराब करने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने ऐसे कई वीडियो सर्कुलेट किए हैं, तथ्यों को छेड़छाड़ कर, डॉक्टर करके। आपको तो याद है आलू से सोना, ये किसके शब्द थे? माननीय नरेंद्र मोदी जी के शब्द थे। राहुल गांधी दोहरा रहे थे गुजरात की एक रैली में। अब मैंने आज एक ट्वीट किया था कि good news of the day का एक प्रेस वार्ता है, तो गुड न्यूज ये है साथियों कि एक एफआईआर दर्ज हुई है जयपुर राजस्थान में इस डॉक्टर्ड वीडियो के खिलाफ, जिसमें हमारे नेता श्री राहुल गांधी को एक, उनकी एक छवि को धूमिल करने की साजिश रची गई। वो जो एंकर थे, माफी तो मांगी उन्होंने, जब वीडियो हटाया उसके बाद भी जो उनको बधाई संदेश ट्विटर पे आ रहे थे कि साहब आपने बड़ा अच्छा कार्यक्रम किया, उसको लाइक करे जा रहे थे। एक तरफ तो वीडियो हटा दिया, दूसरी तरफ अपने, अपनी बधाइयाँ स्वीकार कर रहे हैं कि जो आपने झूठ परोसा था बधाई हो आपको, वो अरे बहुत खुश हो रहे हैं, बार बार उसको लाइक कर रहे हैं। रात को, कल रात, परसों रात को ही उनकी गलती उन्होंने स्वीकार कर ली, उसके पश्चात भी बधाई स्वीकार करते रहे लोगों से। और लगातार भारतीय जनता पार्टी, जिसको कहते हैं ना जुगलबंदी चल रही हो, कि मैंने कुछ घंटों के लिए कुछ झूठ परोस दिया, आप सबने उस झूठ को आगे और प्रसारित कर दिया, फिर मैंने अपना वो झूठ हटा दिया ताकि मैं कानूनी कार्रवाई से बच जाऊँ। यह बात पहले भी हो चुकी है, <clears throat> तीन चार बार यह चैनल और एक आध चैनल और भी हमने उनको कानूनी नोटिस दिया, कार्रवाई की धमकी दी, तो फोन करके कहते हैं साहब गलती से हो गया, हटा देते हैं। लेकिन जो नुकसान होना होता है वो हो चुका होता है। देखिए साहब, आपके माध्यम से मैं पूरे देश के मीडिया को भी और खास तौर पे भारतीय जनता पार्टी को, मीडिया से हमारी क्या दुश्मनी, आप अपना काम करिए, हम अपना काम कर रहे हैं, बस शर्त यह है कि काम करते रहिए अपना। और आपका काम क्या है मैं आपको बताऊँ, मेरी इतनी औकात नहीं है, आप मुझसे ज्यादा समझते हैं। लेकिन इतना सबको समझ लेना चाहिए कि ये जो शराफत है ना, ये हमारा गहना है, बेड़ियाँ नहीं है। हम चुप नहीं रहेंगे। आज के बाद एक व्यक्ति भी, और ये भारतीय जनता पार्टी विशेष तौर पे ध्यान से सुन ले, एक व्यक्ति भी हमारी पार्टी, हमारे नेता, हमारी विरासत के खिलाफ एक शब्द बोलेगा, एक तथ्य तोड़ मरोड़ के पेश करेगा, तो वो कई कई पीढ़ियों तक उनको याद रखना पड़ेगा। ये चेतावनी मान ले भारतीय जनता पार्टी तो उचित रहेगा। जिन सांसदों ने और अभूतपूर्व मंत्रियों ने इस वीडियो को अभी भी अपने सोशल मीडिया पर रखा है, वह भी आज सुन लें, देखते रहें हमारी कार्रवाई। आने वाले दिनों में उनके साथ कानून सम्मत कैसी कार्रवाई की जाती है।
22 वर्षों से प्रकाशित मदर इंडिया पत्रिका पढ़ते रहें देश दुनिया की खबरों के लिए।
छब्बीसवें वर्ष में आपके लोकप्रिय समाचार पत्र इंडिया दर्पण का प्रवेश। आप भेजते रहें अपने क्षेत्र की खबरें।
और अधिक खबरों के लिए आप हमारे YouTube channel Dainik India Darpan को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।